Hi guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा झटपट बनने वाली रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और एकदम मुंह में घुल जाने वाली रेसिपी है। इसका नाम है mango bread roll. तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले मैंगो। मैंगो के जो है ना छिलका और बीज निकाल करके गूदा जो है ना अलग कर लीजिए। जैसे कि ये देखिए मैंने रखा हुआ है, इसे हमें ग्राइंड करके पेस्ट बना लेना है। तो आराम से ग्राइंडिंग जार में डालिए, एक बार ग्राइंड कर लीजिए। ये देखिए बढ़िया से पेस्ट आपका तैयार हो जाएगा। अब हम लोग जो है बाकी की तैयारी करेंगे। तो हमें चाहिए यहाँ पर एक ग्लास दूध। मैंने ये फुल क्रीम दूध लिया हुआ है और दूध कच्चा है, इसे हमें बॉईल करना है। तो एक बर्तन गर्म होने के लिए रख दिया है मैंने और इसमें जो है दूध को बॉईल होने के लिए डाल दीजिए। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे ताकि जल्दी से दूध से जो है ना उबाल आना शुरू हो जाए। जैसे ही उबाल आना शुरू हो जाएगा गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे ताकि दूध बाहर ना गिरे। कलछी से जो है एक बार मिक्स कर देंगे और उसके बाद इसमें हम डालेंगे चीनी। तो मैंगो मीठा होता है, इस बात का ध्यान रखेंगे। जितना मीठा बनाना चाह रहे हैं यानी कम ज़्यादा मीठा करना चाह रहे हैं उस हिसाब से चीनी का यहाँ पर आप यूज़ करेंगे। मैंने ये दो चम्मच यूज़ किया हुआ है। चीनी को जो है ना कलछी से मिक्स करते हुए कुछ सेकंड तक पकाइए। जैसे ही चीनी आपकी पिघल जाए उसके बाद जो है ना दूध को गाढ़ा करने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लोर का घोल। तो एक चम्मच आप कॉर्नफ्लोर ले लीजिए या फिर अरारोट का यूज़ कर सकते हैं, उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके मिक्स कर लीजिए, घोल आपका तैयार हो जाता है। तो कलछी से जो है ना मिक्स करते हुए इसे हम लोग दो मिनट तक पका लेंगे। जैसे ही आप देखोगे कि दूध हल्का सा गाढ़ा होने लगा है, गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हमें चाहिए ब्रेड। तो मैंने ये चार ब्रेड के स्लाइस लिया है। सबसे पहले हम ब्रेड को जो है साइड साइड से कट कर लेंगे ताकि ये जो ब्राउन वाला हिस्सा है ना ये कट हो जाए। तो ब्राउन वाले हिस्से को जो है आप कोई भी नाश्ता बना सकते हो या फिर ब्रेड क्रम्ब बना करके स्टोर कर सकते हो, इसे बिल्कुल भी फेंकिएगा नहीं। तो सारा यहाँ पे मैंने कट कर लिया है। अब सबसे पहले हम एक बेलन ले लेते हैं। बेलन से हम ब्रेड को बेल देंगे ताकि ये पतला हो जाए और साइज में थोड़ा बड़ा हो जाए। इस रेसिपी को बनाने के लिए ध्यान रखिएगा कि ब्रेड जो है ना आपकी ताज़ी होनी चाहिए। अगर ब्रेड ज़्यादा दिन की रहेगी तो वो ड्राई हो जाएगी। आप इस तरीके से बेलन से बेलोगे ना तो ये जो है फटने लगेगी। बढ़िया से मैंने बेल करके एक तैयार कर लिया है। इसी तरीके से सबसे पहले सारा बेल करके तैयार हम कर लेंगे ब्रेड को। तो ये मैंने सारा बेल लिया है, आप देख लीजिए कि कितना पतला आपको रखना है। इसी तरीके से आप भी बेल करके तैयार करिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया हुआ है मिल्क मेड या फिर कंडेंस मिल्क। इसे जो है हम एक चम्मच लेंगे और ब्रेड के ऊपर फैला देंगे, जिससे कि आपका ये रोल खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा।
तो अच्छी तरह से जो है पूरे में बढ़िया से फैला दीजिए। ये देखिए अच्छी तरह से रेडी हो गया है। अब हमें चाहिए ड्राई फ्रूट। तो ड्राई फ्रूट यहाँ पर आप अपने मनपसंद कोई भी यूज़ कर सकते हैं जो आप पसंद करें। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया है बादाम, पिस्ता और काजू। बारीक बारीक चॉप करेंगे और ब्रेड के ऊपर छिड़काव कर देंगे। उसके बाद हम इसे आराम से पकड़ के रोल बना लेंगे। जैसे कि ये देखिए मैं कर रही हूँ, ऐसे ही प्रोसेस आपको भी फॉलो करना है। तो आपका ये एक रोल बन करके हो गया है तैयार। इसी तरीके से सारा रोल हमें सबसे पहले बना करके तैयार कर लेना है। इस प्रोसेस को करने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, फटाफट रेडी हो जाता है। ये देखिए सारा तैयार हो चुका है। अब जो है हम आ जाते हैं दूध की तरफ। लगभग दस मिनट का टाइम हो रहा है और दूध हमारा काफ़ी ठंडा हो गया है। ये इसे ठंडा होना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। तो अगर आप इस रेसिपी को बना रहे हो तो दूध को ज़रूर एकदम ठंडा करिएगा। जब ये ठंडा हो जाएगा ना तो काफ़ी ज़्यादा ये गाढ़ा हो जाता है। उसके बाद जो हमने मैंगो का पेस्ट बना करके रखा था ना, उसे डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अगर गरम-गरम दूध में आप मैंगो का पेस्ट डाल दोगे ना तो जो है टेस्ट चेंज हो जाएगा, इसीलिए ठंडा हो जाए फिर मिक्स करेंगे। ये देखिए इतना गाढ़ा हो गया है, ये तैयार हो गया है बढ़िया से। अब जो है हम इसे डेकोरेट कर देंगे। तो जो हमने रोल बनाया था उसे सर्व करने के लिए प्लेट में निकालिए और उसके बाद जो है ऊपर से इसके सारा दूध का जो हमने मिश्रण बनाया हुआ है ये सारा डाल देंगे। तो ये देखिए बढ़िया से चारों तरफ मैंने जो है डाल दिया है। अब ऊपर से डेकोरेट करने के लिए आप यहाँ पर ड्राई फ्रूट का यूज़ करिए और सर्व कर दीजिए। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में, एकदम सॉफ्ट रहती है, मुंह में जाते ही घुल जाती है। तो आप अपने घर पर एक बार बना करके ब्रेड की इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करेंगे। मिलते हैं हम आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.